बिसम्लाइ रुख्मान रहीं तोड़ेस टॉपिक is information life cycle in this video we will learn what is information life cycle let's start with this information life cycle और data life cycle बोट same है ठीक है 4 process होते हैं इसके acquisition, use, archival और disposal ठीक है acquisition में क्या होता है कि आप कोई भी organization है वो data को जब चाहे वो उसको in real बंदा create करें यह आपकी organization data को नहीं बाहर से बाई करती है, कोई software बाई करती है, ठीक है, वो इसमें आ जाता है, ठीक है, अच्छा, इसमें और क्या आता है, इसमें system data हो, चाहिए वो business process data हो, वो सारा का सारा acquisition के अंदर आ जाता है, ठीक है, फिर इसके अंदर फर्दर क्या करते हैं, information is indexed, ज ठीक है, वो इसके उपर implement किया जाता है, ठीक है, इसके अंदर, फिर इसके अंदर एक और चीज़ होती है, कि rollback capability जो है, वो भी होनी चाहिए, वो भी provide की जाती है, ठीक है, document form में आता है, ठीक है, second step में आता है, use, अच्छा, use कि है, जो भी data आपका data in rest है, यानि कि कहीं store है हार्ट राइप पे, या USB पे, या भी data in motion है, यानि कि जो भी data on over network move कर रहा है, और data in use, जो current use हो रहा है, ठीक है, उसको protect करना है, ठीक है, और उसको protect करने के लिए क्या क्या challenges हो सकते हैं, वो सारे के सारे यहां पे define होते हैं, ठीक है, फिर इसके अंदर एक और चीज़ होती ह data होता है, जो no longer need, ठीक है, बट फिर भी आपको future के लिए save करके कहीं रखते हैं, ताकि इसको बाद में अगर use करना पड़े, उसको backup के तौर पे भी रखते हैं, ठीक है, अगर, ताकि उसको बाद में भी use किया जा सके हैं, ठीक है, तो इसमें सबसे ज़्यादा यही important होता ह है कि आप लोगों ने रिसाइड करना है कि जो भी data आपने archive किया है, ठीक है, store किया है, एक तो वो protected form में store हो, ठीक है, और plus यह वो कितनी देर के लिए store करना है, वो सारी के सारी चीज़ें इसके अंदर mention होती है, archival के अंदर ठीक है, फिर last one आजा ता जी, disposal, disposal में क्या होता ह होता है कि इसके two key specs होती है, ठीक है, data is indeed, बिल्कु data जो होता है, वो destroy करना होता है, इसके अंदर ठीक है, और important चीज़ जो होती है, इसके अंदर के जो data हो, क्या हम लोगों ने correctly destroyed किया है, इस सारी के सारी चीज़ें इसके अंदर disposal के अंदर mention होती है, ठीक है, अचा है, इसक main data उसका backup रखते हैं, ठीक है, ताकि अगर main data कहीं आपका loss हो जाता है, तो फॉरन उसको recovery के लिए backup data यूज़ करते है, ठीक है, और इस तरह data archive होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है, अपका data set, यह वो होता है, जो अब जरूरत नहीं है, लेकिन आप उसको फिर भी store करके ठीक है, ठीक है, ताकि यू, I hope you learned information life cycle, if you like this video kindly share it with your friends and subscribe this channel.